Hello guys, SK11 expert channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको यहां पर ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ओडीडी का यहां पर Western Australia women versus South Australian women के बीच में आपको जो मैच खेला जाता दिखेगा। कल अर्ली मॉर्निंग में गाइस ये मैच है और इस मैच में सात बड़े चेंजेस हैं, ठीक है। और सात में से छः ऐसी चेंजेस हैं गाइस जो कि लगभग सभी के टीम में छः प्लेयर्स हैं जो कि इस मैच के लिए अनअवेलेबल है, ठीक है। तो आपके लिए एडवांटेज तो है इस मैच में, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इस मैच में बारिश के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। तो मैं आपको कहूँगा आप अर्ली में कॉन्टेस्ट ज्वाइन ना करें, मॉर्निंग में अगर टॉस टाइम पर हो जाती है देन गाइस आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। वरना काफ़ी अच्छा मैच हमारे लिए रहता है इन्वेस्टमेंट के लिए, लेकिन गाइस यहाँ पर बारिश के ही बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा आपको आप पहले कॉन्टेस्ट ज्वाइन ना करें। मैं भी नहीं करूंगा, आप भी टॉस होने के बाद ही करिएगा, ठीक है गाइस। ये बात का आप सबसे पहले ध्यान रखें, ठीक है। ये बताना मुझे ज़रूरी था, इसलिए मैंने आपको सबसे पहले वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया। ये न्यूज़ आपको लगभग कोई नहीं बताएगा, ठीक है गाइस। तो ये बात का आप ध्यान रखें सबसे पहले, इस मैच में बारिश के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो थोड़ा संभल कर ही खेलें और पहले कॉन्टेस्ट ज्वाइन ना करें। अगर टॉस टाइम पर हो जाता है, लाइनअप टाइम पर आ जाती है, देन आप गाइस कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। बस गाइस आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, आप सारा कुछ इस वीडियो में जान जाएंगे दोनों टीम के हर एक प्लेयर के बारे में, या फिर नई प्लेयर्स हो या फिर और भी जो भी प्लेयर्स हैं, मैं लगभग हर एक प्लेयर्स के बारे में मैं आपको सारा कुछ बताने की ट्राई करूंगा। जो जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है मैं आपको देने की पूरी ट्राई करूंगा स्टैट्स के साथ गाइस। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो वहाँ पर गाइस ज्वाइन करना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। आप सबसे पहले उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि फाइनल टीम अपडेट जो आपको मिलेगी वो गाइस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, ठीक है। और इस मैच की फाइनल टीम भी वहीं पर मिलेगी। तो टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। अब चलिए गाइस इस मैच के बारे में बात कर लेते हैं, मैं आपको सारा कुछ बता दूंगा। अभी सबसे पहले हम स्क्वाड से यहाँ पर देख लेते हैं। ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का स्क्वाड है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन का स्क्वाड है, ठीक है। इन्हीं में से आपको वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से प्लेयर्स खेलती दिखने वाली है, इससे बाहर से और कोई नहीं खेलेगा, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखें। अब गाइस हम स्टैट्स पर आ रहे हैं। ये लास्ट सीजन का स्टैट्स है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन के हर एक प्लेयर का, जो प्लेयर लास्ट सीजन खेली थी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन के लिए, आपको इसमें हर एक प्लेयर का स्टैट्स मिलेगा। जैसे इस साल का इस कुछ प्लेयर अनअवेलेबल है तो आपको उनका स्टैट्स नहीं देखना, जो प्लेयर अवेलेबल है आपको उनके स्टैट्स पर ही फोकस करना है, ठीक है। ये बैटिंग का है और ये बॉलिंग का है। अगर आप लास्ट ईयर के स्टैट्स पर देखेंगे तो एम कार्मीचेल ने आठ मैचेस में 280 रन किए थे 46 का बैटिंग के एवरेज के साथ, तो वो एक अच्छी प्लेयर है, इंपॉर्टेंट पिक बनेगी। सी पिपारो, इन्होंने भी आठ मैचेस में दो किए थे बत्तीस के एवरेज के साथ, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। पाइपा क्लेरी एक इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, बॉलिंग ऑलराउंडर, आठ मैच में इन्होंने किए थे यहाँ पर 118 रन और साथ में गाइस पाइपा क्लेरी ने सात विकेटें भी निकाली थी, तो आप उनका भी ध्यान रखिएगा। एडगर का एवरेज ये स्टैट्स था आठ मैच में एक सौ तिरपन रन, कुछ ज़्यादा खास नहीं था, ठीक है। उसके अलावा गाइस यहाँ पर देखेंगे बॉलिंग के स्टैट्स में तो यहाँ पर अलाना किंग अनअवेलेबल है अभी, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर पेस्टल ने सात मैच में नौ विकेटें निकाली थी। उसके अलावा पाई पाइपा क्लेरी ने आठ मैच में सात विकेटें। और गाइस प्लेयर्स का स्टैट्स देख लीजिए, कुछ खास नहीं है तो मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा। वैसे गाइस लास्ट सीजन जो जो प्लेयर्स इस टीम के लिए खेली थी हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स मिलेगा, तो ये एकदम अच्छे से देखिएगा। और प्लेयर्स के बारे में गाइस मैं आपको टीम बनाते हुए अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। तो ये आपने लास्ट सीजन का स्टैट्स देख लिया वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन के हर एक प्लेयर का। आप एक बार साउथ ऑस्ट्रेलिया वुमेन का भी आप स्क्वाड देख लीजिए। ये गाइस साउथ ऑस्ट्रेलिया वुमेन का स्क्वाड है, इससे बाहर से और कोई आपको साउथ ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से खेलता आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिए। अब गाइस स्टैट्स देख लीजिए लास्ट सीजन का साउथ ऑस्ट्रेलिया वुमेन के हर एक प्लेयर का, ठीक है। यहाँ पर ये बैटिंग का स्टैट्स है और ये बॉलिंग का स्टैट्स है। लास्ट सीजन के लिए ब्रिजेट पैटरसन बहुत अच्छा खेली थी, सात मैच में तीन सौ इकहत्तर रन सिक्सटी वन के एवरेज के साथ। डोले ने भी यहाँ पर आठ मैच में तीन सौ आठ किए थे फिफ्टी वन के एवरेज के साथ। करटनी वेब ने भी आठ मैच में दो सौ तैंतीस किए थे तैंतीस के एवरेज के साथ। उसके अलावा इनका wicket keeper batter T H McFarlane, इन्होंने एक सौ पंद्रह ही किए थे, तो कुछ ज़्यादा खास इनका परफॉर्मेंस था नहीं गाइज। उसके अलावा गाइज ऑलराउंडर है इनकी डॉडरीज, उन्होंने मात्र तीस रन किए थे दो इनिंग में, ठीक है। बॉलिंग के स्टैट्स में अगर यहाँ पर देखेंगे तो इनकी जो इस साल की कैप्टन है बार्स बार्स भी, उन्होंने छः मैच में पाँच विकेटें निकाली थी, ठीक है। वो साथ में रन्स भी कर सकती है बार्स भी, ठीक है। भले लास्ट सीजन रन्स आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन इस सीजन वो ऊपर आकर बैटिंग कर सकती है, तो इनका आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। उसके अलावा बेट्स ने यहाँ पर आठ मैच में ग्यारह विकेटें निकाली थी। उसके अलावा डॉडरीज को यहाँ पर तीन विकेट मिला था, तो ये अच्छी ऑलराउंडर रहेगी। बी हैरिस, इनका भी देखेंगे तो तीन मैच में सात विकेट था, ठीक है गाइस। तो बी हैरिस भी ठीक प्लेयर रहेगी बॉलिंग से, ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन है, लेकिन यही ठीक प्लेयर बन सकती है, ठीक है। उसके अलावा भी गाइज यहाँ पर आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हैं जो कि लास्ट सीजन खेली थी। आप एकदम अच्छे से सारा प्लेयर का स्टैट्स गाइज यहाँ पर रीड कर सकते हैं। मैंने आपको सारा कुछ बता दिया है। ये गाइस हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, आपको यहीं पर ज्वाइन करना है। वीडियो को जो आप वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप उस पर क्लिक कर कर सिंपली ज्वाइन कर लीजिए। और नहीं तो गाइस अगर लिंक काम नहीं करता है तो अपने टेलीग्राम में जाकर सर्च करिए at the rate S K eleven expert capital letter में, और आपको गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। आपको यही चैनल को ज्वाइन करना है, यही हमारा ओरिजिनल चैनल है। यहाँ पर गाइस सब कुछ आपके लिए फ्री है। फ्री में फैंटेसी की टीम अपडेट की जाती है, फ्री में कमाल की Betting Prediction प्रोवाइड की जाती है, सब कुछ गाइज यहाँ पर फ्री है। एक कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है वन विन, उसमें जरूर खेलिए, जिसमें ऑलरेडी मैं थर्टीन पॉइंट फाइव लाख जीत चुका हूँ, ठीक है। रेगुलर आपको Betting Prediction मैं देता हूँ, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन का लिंक भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा। उसके अलावा एक और कमाल की फैंटेसी एप्लीकेशन है एफ एल सी, जिसमें मात्र आप तीन प्लेयर के साथ खेलकर बहुत तगड़ी विनिंग कर सकते हैं। इस कमाल की यूनिक फैंटेसी एप्लीकेशन का भी लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा।
उसके अलावा जो मेरी पर्सनल फेवरेट फैंटेसी एप्लीकेशन है गाइस, जिसमें मैं सबसे ज़्यादा खेलता हूँ, बहुत लेस कंपटीशन है, आप भी एक बार जरूर ट्राई करके देखिए। विजन इलेवन बहुत तगड़ा आपका प्रॉफिट होगा। आज मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाई है इस एप्लीकेशन के रिलेटेड, ठीक है, तो आप चाहे तो वो भी वीडियो जाकर चेकआउट कर सकते हैं। विजन इलेवन का भी लिंक गाइस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा। सब कुछ गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही है, मिलेगा आपको। तो टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर गाइस आप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। और एक और बात का ध्यान रखिए गाइस, मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आप उसी से ज्वाइन करें हमारे टेलीग्राम चैनल पर, बिकॉज काफ़ी सारे आपको फेक चैनल भी टेलीग्राम पर मिल जाएंगे जो कि आपसे पैसे लेते हैं और टीम्स दे दें, तो किसी को भी गाइस पैसे ना दें। हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपके लिए सब कुछ फ्री है, तो हमारे ओरिजिनल चैनल पर देखकर ही अच्छे से ज्वाइन करें, ठीक है। तो ये बात का गाइस आप ध्यान रखें। अब चलिए गाइस हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। गाइस मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इस मैच में बारिश के बहुत ज़्यादा चांसेस है, तो थोड़ा आप संभल कर ही खेलिए। लाइनअप्स आने के बाद ही मेरे हिसाब से अगर कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। वैसे मैच तो काफ़ी अच्छा था इन्वेस्टमेंट के लिए, लेकिन वेदर ही अच्छा नहीं है, इसलिए गाइज मैं आपको बार बार रिमाइंड करा रहा हूँ, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर सिलेक्शन वाइज मैकफर्लिन को ज़्यादा लोगों ने सिलेक्ट किया, लेकिन यहाँ पर जो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन है वो जे डॉले है, ठीक है। क्यों वो बेटर ऑप्शन है? बिकॉज इनका बैटिंग ऑर्डर भी टॉप ऑर्डर में रह सकता है, ठीक है। और मैकफर्लिन बहुत नीचे आती है, तो मैं उनको रिकमेंड नहीं करूंगा। लास्ट सीजन भी कुछ खास नहीं खेली थी। डुले एक अच्छी प्लेयर है, यंग प्लेयर है, टैलेंटेड प्लेयर है और बैटिंग ऑर्डर भी इनका ऊपर है, तो मैं कहूँगा आप इनके साथ ही जाइए, ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। मैकफर्लिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। मैडी डार्क है गाइस, ठीक प्लेयर है, यंग प्लेयर है, अब देखना होगा खेलती या नहीं, अगर खेलती भी है तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। बैटर सेक्शन पर आते हैं, जहां पर सबसे पहले कार्मिचल, ब्रिजेट पैटरसन, ये दोनों टीम की सबसे मेन बैटर्स हैं, तो इन दोनों को आप सबसे पहले ले लीजिए। लास्ट सीजन दोनों बहुत तगड़ा खेली थी, तो इन दोनों को मैंने सबसे पहले अपनी टीम में सेलेक्ट किया है, ठीक है। आप भी इन दोनों को लेने की ट्राई करिए। उसके अलावा यहाँ पर एम बुशर आती है, जो कि गाइस अगर आपको नहीं पता तो इंटरनेशनल प्लेयर है, अभी इंग्लैंड के लिए रिसेंट में इंटरनेशनल मैचेस भी खेली है, ठीक है। अच्छी प्लेयर है, आपने इनको वुमेन्स हंड्रेड में खेलते देखा होगा, अच्छा कर सकती है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक है। इनका सिलेक्शन कुछ भी नहीं है, इंटर, इंटरनेशनल इनको एक्सपीरियंस है खेलने का, यंग प्लेयर है, तो ये बहुत अच्छी पिक बन सकती है, ठीक है। तो आप इनका ध्यान रखिएगा। उसके अलावा क्रटनी वेब है, ये भी अच्छी बैटर है, लास्ट सीजन ये भी अच्छा खेली थी, ये भी अच्छी ऑप्शन है, आप उनको भी ले सकते हैं। ये कुछ ओवर भी डाल सकती है, ये भी एक एडवांटेज है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर देखेंगे सी पिपारो भी एक अच्छी प्लेयर है, आप उनको भी कंसीडर कर सकते हैं अपनी टीम में, ठीक है। वो भी बहुत कमाल की बैटर है, यंग प्लेयर है, अच्छा कर सकती है, मैं इनको भी अपनी टीम में ले रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर नीचे से मैं ज़्यादा कुछ रिकमेंड करूँगा नहीं, यहाँ पर आप ले सकते हैं करटनी वेब को ट्राई कर सकते हैं और बुशर को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों मैं ज़्यादा सजेस्ट करूंगा और मैं किसी ज़्यादा प्लेयर को सजेस्ट यहाँ पर नहीं करूंगा। उसके अलावा एक और प्लेयर के बारे में बता दूं, एस्ले डे 17 ईयर्स ओल्ड है, ठीक है। ज़्यादा लास्ट सीजन चांस नहीं मिला था, लेकिन अगर बैटिंग ऑर्डर में ऊपर आती है तो टैलेंटेड प्लेयर है, ग्रैंड लीग की आप कुछ टीमें ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में गाइस दो बड़ी प्लेयर्स मैग्राथ, अलाना किंग नहीं खेलने वाली हैं, हम ट्राई नहीं करेंगे। हम यहाँ से लेंगे बार्सबी को, बी हैरिस को और डॉडरिज को, ठीक है। तीनों का स्टैट्स बहुत अच्छा था, आपने देखा गाइस। बार्सबी का उतना अच्छा स्टैट्स नहीं मिलेगा, लेकिन यह बहुत अच्छी प्लेयर है गाइस, ठीक है। ये आपको रन्स भी करके दे सकती है इस सीजन, ऊपर बैटिंग करने भी आएगी, ठीक है। ये बात का ध्यान रखिएगा, इस सीजन ये टीम की सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर का काम करेगी, तो आप इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करिए। ये regular women's Big Bash League में भी अच्छा परफॉर्मेंस देती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पिक है, बार्सबी को ड्रॉप आप मत करिए। बी हैरिस सिलेक्शन भले ही कम है, लेकिन लास्ट सीजन बहुत ज़्यादा इन्होंने विकेटें निकाली थी, रन से तो ज़्यादा उम्मीद न मत रखिए, लेकिन एज अ बॉलर ही मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगी। डॉडरीज एक अच्छी ऑलराउंडर है जो कि बॉलिंग ऑलराउंडर ही है, लेकिन गाइज लास्ट सीजन इन्होंने विकेटें निकाली थी, साथ में ये कुछ रन्स भी कर सकती है, ठीक है, ये बात का ध्यान रखिए। उसके अलावा जी वैली है, एक यंग प्लेयर है, ठीक है। आपने इस साल ऑस्ट्रेलिया के लिए अंडर 19 वर्ल्ड कप में टी विले को खेलते देखा होगा, जो कि बहुत टैलेंटेड थे, मैंने पहले वीडियो में ही बोला था, ठीक है। तो ये भी बहुत टैलेंटेड होगी मेरे हिसाब से, उनकी ही शायद सिस्टर है, ठीक है, जहाँ तक मुझे पता है। तो इनके बारे में गाइस मैं आपको बता दूंगा अगर ये खेलती है तो, ठीक है। मेरे हिसाब से ये टैलेंटेड प्लेयर बन सकती है, ठीक है। सी बैकर मुझे उतना इनके बारे में पता अभी नहीं है, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा अभी के लिए, इन्हीं तीनों ऑलराउंडर के साथ आप जा सकते हैं। उसके अलावा बॉलिंग सेक्शन पर आ जाते हैं गाइस, जहाँ पर मेगन स्कट, सी नेल और ए वेलिंगटन, तीनों का सिलेक्शन बहुत हाई है, तीनों नहीं खेलने वाली है। यहाँ पर मैं सबसे पहले लूंगा पी क्लैरी को। क्यों लूंगा गाइस, इनका रीजन है लेने का, ये गाइस रन्स भी कर सकती है और साथ में विकेटें भी ले सकती है, ठीक है। तो इनको मैं सबसे पहले लूंगा। यहाँ पर लीसा ग्रिफ्थट भी नहीं खेलेगी, फैलकॉनर है, आप ले सकते हैं, ठीक ठाक से प्लेयर है, लेकिन मैं पैस्चल को लूंगा जो कि एक रेगुलर विकेट टेकर है, डोमेस्टिक क्रिकेट में इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, तो मैं उनको लूंगा गाइस। उसके अलावा डार्सी ब्राउन भी अनअवेलेबल है, ठीक है। यहाँ से नेक्स्ट मैं एस बेट्स को लूंगा जो कि लास्ट सीजन बहुत ज़्यादा इन्होंने विकेटें निकाली थी गाइस, तो मैं इनको नेक्स्ट लूंगा। बॉलिंग सेक्शन में गाइस बहुत कमाल कमाल के डिफरेंशियल पिक है, ठीक है। सिलेक्शन बहुत कम है, मैच बहुत कमाल का है, लेकिन वेदर ही नहीं है अच्छा, इसलिए गाइस मैं इन्वेस्ट नहीं करना कर रहा हूँ, ठीक है। और आपको भी मैं सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, वरना बहुत तगड़ा मैच हमारे लिए जाता। उसके अलावा गाइस देखेंगे तो ब्रिट क्लिफ है, कुछ ज़्यादा लास्ट सीजन का स्टैट्स है नहीं और ज़्यादा प्लेयर्स के बारे में मुझे पता भी नहीं है। अगर कोई प्लेयर खेलती है गाइस तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट देने की उनके बारे में पूरी ट्राई करूँगा, ठीक है, अगर मुझे कुछ पता चलता है तो। एक एलेक्स प्राइस है, ठीक ठाक सी प्लेयर है, मे बी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में मैं उतना सजेस्ट नहीं करूंगा। फैलकॉनर भी ठीक बॉलर है, आप इनको भी ग्रैंड लीग की टीम में चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। अभी गाइस हमें लास्ट प्लेयर लेना है, मैं अभी लास्ट प्लेयर बैटर सेक्शन में से बूशर या फिर वेब में कंफ्यूज था, अभी के लिए मैं बूशर के साथ हूँ बिकॉज उनको थोड़ा इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है इसलिए, लेकिन आप वेब को भी ले सकते हैं जिनका थोड़ा बॉलिंग का भी चांस है, तो ये बात का गाइस ध्यान रखिएगा, ठीक है।
तो ये बन जाता है गाइस अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर ऑप्शन की बात करूं तो यहाँ पर जे वार्सबी, ठीक है, उसके अलावा गाइस यहाँ पर बैटर्स में ब्रिजेट पैटरसन, ठीक है, और यहाँ पर बात करूँ तो कार्मिचेल, ये सब कुछ कमाल की ऑप्शन है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। पाइप अप क्लेरी भी ठीक है, आप उनको भी ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। सीवीसी के लिए वो भी बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रह सकती है। मुझसे पूछेंगे तो मेरी कैप्टन यहाँ पर बार्सबी है और वाइस कैप्टनसी में मैं थोड़ा कन्फ्यूज था, लेकिन अभी के लिए मैं डॉड्रीज के साथ हूँ, आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। ये गाइस बन जाता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें गाइस हंड्रेड परसेंट चेंजेस होने वाली है, तो फाइनल टीम अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, तो आप टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम अपडेट के लिए मैं आपको फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा, ठीक है गाइस। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली गाइस वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ में वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आप आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।